नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने आज विवेचना के लिए आई हुई है। सबसे पहले देखें तो हथेली का जो आकार है वो हल्का आयताकार और चौकोर दो सौ दोनों किस्म का है। इसका मतलब है मेहनती है, मेहनत करने में विश्वास रखते हैं और जानते हैं जिस प्रकार का हम कर्म करेंगे उस प्रकार का हम भाग्य का निर्माण करेंगे, अपने भाग्य को संवारेंगे। करियर का मामला देखें तो जिसमें बोलने से या मस्तिष्क के कार्य करने के साथ-साथ शारीरिक कार्य की भी जरूरत होती हो, ऐसे कार्यों में आप सुटेबल रहेंगे, ऐसे कार्य आपके लिए उन्नति देने वाले रहेंगे और ऐसे कार्यों में आप कामयाबी भी पाएंगे। एक बात कहना चाहता हूं मैं, आपकी हथेली कहीं ना कहीं एक योद्धा किस्म की हथेली है। जब एक बार सैनिक लड़ाई के मैदान में उतर जाए तो वो परिस्थितियों को नहीं देखता है, सिर्फ और सिर्फ उसका एक ही मकसद होता है, युद्ध जीतना है, परिस्थिति कैसी भी हो और उस प्रतिकूल हो या अनुकूल हो, उस परिस्थिति से अपने को मुक्त करके बाहर निकालना है। तो ऐसी ही हथेली आपकी यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। जीवन का हर गुण इसमें है, हर परिस्थिति इसमें समाहित है और आगे चलकर इसका जबरदस्त फायदा भी आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देगा कुछ ही समय बाद से। इस पे हम बहुत अच्छा विश्लेषण करेंगे। सबसे पहले ये मिडिल का क्षेत्र देखें, इसमें जो उंगली है इस तरह से तो ठीक है, लेकिन यहां से कर्व ले रही है और इस तरफ बहुत ज्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीजों में सफलता को दिखा रही है। कई बार निश्चित रूप से दौड़ा धूपी का काम भी आपको करना पड़ेगा, इस चीज की ओर भी ये आपको ले जा रही है, अच्छा भी है। यहाँ पे एक चीज देखिएगा आप, सबसे पहले आपके कलेक्टिव कर्माज की ओर चलते हैं। आपका प्रारब्ध क्या था, आपकी हथेली का ये केतु का पर्वत बता रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो ये पहली रेखा है आपकी, ये रेखा होती है स्वास्थ्य की रेखा, आरोग्य की रेखा और तंदुरुस्ती की रेखा। ये रेखा स्पष्ट रूप से बता रही है कि ठीक बयालीसवें वर्ष के मिडिल से कहीं ना कहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के मामले में और आपके तंदुरुस्ती के मामले में बड़ा सुधार दिखाई दे रहा है। जो चिंताएँ होंगी भी वो कहीं ना कहीं विराम लेती हुई स्पष्ट रूप से दिख रही है। दूसरी रेखा होती है ये धन और संपत्ति की रेखा। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है। ये रेखा स्पष्ट रूप से बता रही है कि बयालीसवें वर्ष से, इसके मिडिल से कहीं ना कहीं ये दोनों चीजें ऐसी स्थिति ला रही है कि प्रत्येक दिन आपके पास धन आने की संभावना बढ़ेगी। कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के अनुसार। और ठीक बयालीस से और कहीं ना कहीं अड़तालीसवें के बीच में आपको अगर वाहन का सुख प्राप्त नहीं हुआ है तो लग्जरी वाहन का सुख प्राप्त हो जाएगा। और अगर अपने मकान का सुख अपने कमाई हुए पैसों से प्राप्त नहीं हुआ है तो इस पीरियड में आपको अपने मकान का सुख या तो प्राप्त हो जाएगा या इसकी नींव आप रख लेंगे। अगर अपने व्यापार को बहुत चाहते हुए भी बढ़ा नहीं पाए हैं या स्टेबल नहीं कर पाए हैं तो निश्चित रूप से व्यापार स्टेबल भी होगा, व्यापार का फैलाव भी होगा, उसका विस्तार भी होगा और अड़तालीसवां वर्ष आते आते एक ब्रांड बनकर ये उभरेगा। ये तीन चीजें निश्चित रूप से जीवन में आपको मिलेंगी, ये स्पष्ट रूप से कह रही है। अब मैं थोड़ा सा एक चीज और दिखा रहा हूं, तीसरी रेखा भी आपकी हथेली में है, इसको मिटा दो नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तीसरी रेखा ये भी स्पष्ट रूप से आ रही है। ठीक एक साल के बाद ये कहीं ना कहीं थोड़ा उभार स्थिति में आ रही है। ये रेखा है सुख की रेखा और ये बहुत अच्छा है। देखिएगा आपके जीवन में धन है, दौलत है, सब कुछ है, लेकिन सुख नहीं है तो क्या फायदा। लेकिन यहाँ पे सुख की रेखा है, इसका मतलब है आपको निश्चित रूप से अपने जीवन काल में अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो निश्चित रूप से मिलेगा। अब देखिएगा ये तीन रेखाएँ एक चीज और बता रही है। ये बता रही है कि आपने पूर्व जन्म में, जो आपका पूर्व जन्म था, उसमें बहुत पुण्य और उच्च कर्म किए हैं। उन पुण्य और उच्च कर्मों की वजह से, उस प्रारब्ध की वजह से आपको निश्चित ही जो है मनुष्य योनि प्राप्त हुई है।
और आप पुरुष जातक थे, पुरुष ही पैदा हुए हैं। जिस वंश में आपने जन्म लिया है उसी वंश के आप पूर्वज थे। आपका जो आदि पूर्वज पितृलोक में है उसने आपको इस प्रकार से यहाँ भेजा है, चाहे किसी भी रूप में हो, चाहे ऐसा व्यक्ति गोद लिया हुआ भी हो तो भी इसी वंश में आता है, अपने वंश में, कि मेरा वंश खराब ना हो इसलिए पुनः जन्म दिया गया है, ठीक है ना। और उसी ज्यादातर उसी डीएनए में ऐसा व्यक्ति का जन्म होता है, डीएनए भी नहीं बढ़ जलता है 91 मामले में, 90% मामले में। और कहीं ना कहीं सात पीढ़ियों से पहले ही ऐसे व्यक्ति का जन्म हो चुका होता है, जिससे डीएनए बदलता नहीं है। और एक चीज, इसकी वजह से आपको अपने क्षेत्र में एक अच्छी नॉलेज प्राप्त होगी और जीवन में शानदार धन भी प्राप्त होगा, एक अच्छा धन, चाहे करियर का मामला हो चाहे धन का मामला हो, शानदार रहने वाला है, किसी भी क्षेत्र में कर रहे हो आप। अब अभी आपकी हथेली में यहाँ पे थोड़ा कालापन है और रेखाओं का जाल है, इसका मतलब है अभी एक डेढ़ साल तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी और जीवन संघर्ष में भी रहेगा। हाँ, जीवन का शुरुआती दौर थोड़ा संघर्षमय रहा है, ठीक है ना, लेकिन इसी संघर्ष से उठकर आप हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भोग भी करेंगे, ये स्पष्ट बता रहा है। पहला। अब दूसरा देखिएगा, ये आपकी हृदय की रेखा है, ठीक। अब हृदय की रेखा आपकी इस उंगली और इस उंगली दोनों के बीच में देख रही है और यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। एक तो आपके अंदर भावुक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, भावुकता रहेगी, ठीक है ना। दूसरा, जीवन में महत्वाकांक्षाएं बहुत ज्यादा बढ़ रही हैं, आगे आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हो जाएंगे। आपकी सोच अनायासी बहुत आगे बढ़ने की रहेगी और आपकी इच्छा भी एक बड़े स्तर तक पहुंचने की रहेगी। और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाता है आप उसको करेंगे, ये यहाँ पे स्पष्ट दिखा रहा है। दूसरा देखिएगा ध्यान से, एक रेखा इसमें इस प्रकार से मिल रही है, ठीक है ना, और यहाँ पे एक शानदार विष्णु का सिंबल ही बना रहा है। इसका मतलब है आपके जो पंच तत्व हैं, जिन्हें हम पंचभूत कहते हैं, जिनसे शरीर बना हुआ है, आपके शरीर के जो आठों चक्र हैं, जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, इनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके ऊपर साक्षात इस भू वैकुंठ धाम के स्वामी भगवान बद्री विशाल जी की विशेष कृपा है।
अगर आप अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो किसी भी कार्य में आपको अवश्य सफलता मिलेगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में खूब लोकप्रियता और निश्चित रूप से सम्मान पाएंगे, ठीक है ना। और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती होगी। लेकिन शेयर है, सट्टा है या दो नंबर का कोई काम है, इसमें ये आपको फबेगा नहीं, तो इसकी तरफ न जाएं, ठीक। अब देखिएगा आप, यहां से एक रेखा निकल करके इस प्रकार से जा रही है। ये बौद्धिक स्तर को दिखाता है कि आपका बौद्धिक स्तर बहुत सुंदर है। हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहेंगे, जिस भी क्षेत्र में काम करेंगे मस्तिष्क का पूरा प्रयोग करेंगे और इसका लाभ होगा, क्रिएटिव व्यक्तित्व रहेगा, ठीक है ना। लंबी और हवाई यात्राओं का मौका मिल सकता है, इसकी संभावना ज्यादा है। दूसरी बात देखें, यहां से एक रेखा आ रही, हृदय रेखा पे मिल रही है। देखिए, जब भी ये ऐसा मिलता है, ऐसे लोग बहुत बड़े विवेकी होते हैं, बहुत बड़े दिमागी होते हैं, अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप बना लेते हैं कि दूसरों को भावुक करके उसका भी इस्तेमाल कर लेना जानते हैं। हालांकि कुछ जगहों पर ये खुद इस्तेमाल हो जाते हैं, लेकिन ये क्वालिटी आपके अंदर जबरदस्त है, ये मानना पड़ेगा। जीवन की अगर रेखा देखें तो ये इस प्रकार से स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। ये ये जीवन की रेखा है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। अंत में जो ये शानदार चिन्ह है ये स्पष्ट कह रहे हैं, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धर्म में, अध्यात्म में खूब रुचि बढ़ेगी और कहीं ना कहीं यात्राओं का शानदार लाभ होगा, जिससे मन खुश रहेगा और एक खुशनुमा माहौल बना रहेगा। प्रसन्न मन की पहचान भी है, सुंदर यात्राओं को भी दिखा रहा है, धर्म में अध्यात्म में रुचि भी बढ़ा रहा है और बुढ़ापे के अंतिम समय में इसकी वजह से अपने ही इन्वेस्ट किए हुए पैसों से अचानक बड़ा धन लाभ होगा। इसका मुंह शनि की तरफ है। जैसे ही आगे बढ़, विशेषकर पैंतालीसवें और छियालीसवें साल के बीच में आपको एक बहुत बड़ी सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, बनी जिसको कहते हैं पूर्ण भाग्योदय। और धन में डबल वृद्धि जिसको कहते हैं, ये स्पष्ट रूप से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छा चिन्ह आपकी हथेली में है। दूसरा यहाँ पे देखेंगे पैंतालीसवें वर्ष में जहाँ यहाँ से उठ रही है चीजें, ये भी स्पष्ट होती हुई दिखाई दे रही है। और फिर यहाँ पे एक मनी ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है और उसके साथ यहाँ पे चतुष्कोण दिखाई दे रहा है। मनी 46 ईयर से ऐसा समय आ रहा है, एक तो मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छा रहेगा, दूसरा धन के मामले में कभी संघर्ष नहीं करना पड़ेगा। किसी चीज को अगर करना चाहे तो धन के मामले में सोचना नहीं पड़ेगा, चीज मुहैया हो जाएगी, धन मुहैया हो जाएगा। इस प्रकार की चीजों को ये बता रहा है। फिर आप जो है धर्म और अध्यात्म में गहरी रुचि भी रहेगी, इन चीजों को भी ये स्पष्ट बता रहा है। और सबसे बड़ी चीज देखिएगा, ज्यादा ये वो नहीं हो रहा है, इस प्रकार से देखिएगा आप स्पष्ट रूप से जो है चतुष्कोण बने हुए यहाँ पे आपको दिखाई दे देंगे। ये जितना मैं बना भी नहीं पा रहा हूं उतने चतुष्कोण बने हुए हैं। इसका मतलब स्पष्ट है, क्या स्पष्ट है कि व्यक्ति मल्टीपल सिटी का व्यापारी बनेगा और व्यापार में ऐसी यश प्राप्त करेगा, ऐसी प्रसिद्धि प्राप्त करेगा कि कहीं ना कहीं उसको जबरदस्त लाभों का सामना करना पड़ेगा। तो बहुत अच्छे चिन्ह आपकी हथेली में स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। एक कमी भी दिख रही, दो कमियां दिख रही हैं, दोनों को ठीक करना है, एक संभल के चलना है। देखिएगा आपका अंगूठा जिस प्रकार से है, एक तो इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है, उसमें जिद्द भी बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छी चीज है, भावुकता भी है, इंसानियत का गुण है, तर्क शक्ति भी बहुत बेहतरीन है और अपनी हितों की रक्षा करना भी जानते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन ये भी बता रहा है ये कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं, निर्णयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है। आपको अपने जीवन काल में बड़ा सोच समझकर निर्णय लेना है। और देखिएगा ऐसे लोगों के लिए 36 वर्ष की आयु है, 42 वर्ष की आयु है और 56 वर्ष की आयु है। ऐसी आयु में ये लोग कहीं ना कहीं इन लोगों को ये गोल्डन पीरियड रहता है। हालांकि जो शुरुआती दौर है थोड़ा सा पीड़ादायी होता है, हल्का सा, ये चीज भी बता रही है और ये चीज भी बता रही है, ठीक है ना। घर परिवार का भी जो सुख है थोड़ा कम मिलता है, लेकिन आगे चलकर चीजें बेहतरीन होनी शुरू हो जाती हैं। ये आपकी हथेली में स्पष्ट तौर पे ये चीजें बता रही हैं। अब देखिएगा धार्मिक भावनाओं को बता रहा है कि बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना बहुत अच्छी रहेगी। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। इससे हल्की बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है। रिस्क लेने की ताकत, जोखिम उठाने की ताकत जबरदस्त रहेगी और इसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी। इन चीजों को ये स्पष्ट रूप से बता रहा है। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी और ये इसके पहले पूर्व तक पहुँच रहा है लगभग, तो इसके कारण कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी रहेगी, व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करेंगे और उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा। दो चीजों के कारण सफलता है, एक तो स्वयं के बल पे कुछ करना, दूसरा कम्युनिकेशन स्किल्स के बल पे सफल होना। ये चीजें स्पष्ट दिख रही है। शुक्र का अगर पर्वत यहाँ पे देखें तो बहुत खूबसूरत है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीजें ज्यादा रहेंगी। नई चीजों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार की चीजें हो या नई प्रकार की कुछ और हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। शुक्र आपका बहुत शानदार है, लग्जरियस और अल्ट्रा लग्जरियस चीजों को देने वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। निम्न मंगल और उच्च मंगल बहुत अच्छे हैं, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति बहुत ज्यादा उभर गया है तो आपके अंदर ये ईगो प्रॉब्लम दे सकता है। दूसरा, हर समय कुछ ना कुछ खाने की प्रवृत्ति भोजन प्रिय बना सकता है, ठीक है ना। और चाहे शिक्षा का क्षेत्र है, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में काम करने की सोच रहे हैं या काम कर रहे हैं तो जो उन्नति मिलनी चाहिए उसमें कमी कर सकता है, जो कामयाबी मिलनी चाहिए उसमें कमी कर सकता है। और चाहे सांसारिक सुख हो, चाहे पारिवारिक सुख हो, उसमें थोड़ा कमी कर सकता है और उसकी तरफ थोड़ा हल्की फुल्की चिंताओं को दे सकता है। और जो सम्मान की प्राप्ति है उसमें हल्का कमी ये दर्शा सकता है, तो इसलिए आप बृहस्पति को थोड़ा सा जो है कंट्रोल में लाएँ। आपका शनि अगर हम देखें तो शनि में इस प्रकार के शानदार चिन्ह दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे भी एक से ज़्यादा चिन्ह दिखाई, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का अर्जन करेंगे, रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आकर्षण रहेगा। लेकिन सुबह उठने में आलस्य ज़्यादा रह सकता है, इसकी तरफ थोड़ा ध्यान दें। आपका सूर्य बहुत अच्छा है, इसमें जो चिन्ह है शानदार है, इनका महत्व आपको मिल जाएगा। छोटा काम भी करेंगे, नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे शानदार लकीरें हैं। व्यापारिक गुण बहुत अच्छा है आपके अंदर। व्यापारिक जो गुण होते हैं इससे आपका व्यापार में जबरदस्त लाभ आने वाले समय में दिखाई दे रहा है। विशेषकर अगर आप देखें तो बयालीसवें वर्ष के मिडिल से चीजें बेहतर होती हुई दिख रही हैं। सेवा भाव बहुत अच्छा रहेगा और बुढ़ापे के अंतिम क्षण तक अपने पास पैसा रहेगा, ये बहुत अच्छी स्थिति को बता रहा है। दूसरा आपका बुध बता रहा है कि हर प्रकार की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। योजना बनाकर अगर चलेंगे तो बड़ा लाभ होगा। अपने से सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है आप अच्छी तरह से जानेंगे और इसका खूब लाभ कमाएंगे। चंद्रमा आपका शानदार अवस्था में आ रहा है, आगे चलकर इसका मन पे सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। मानसिक रूप से बहुत ज्यादा मजबूती रहने वाली है, जिसके कारण कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। शरीर में इस नेगेटिव ऊर्जा के कारण थोड़ी बहुत अगर समस्या रही भी तो भी चंद्रमा मजबूत है, कहीं ना कहीं मन मजबूत रहेगा। जो पाचन तंत्र है वो भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी आगे चलकर बढ़िया रहेगा। चंद्रमा आपका अच्छे भाव में है, कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी आपके अंदर बहुत अच्छी रहेगी। माँ होंगी तो माँ का सुख मिलेगा। हथेली में चंद्रमा बेहतर है, मजबूत है, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और महिलाओं का सहयोग भी जीवन में अच्छा मिलेगा। ये आपका शानदार चंद्रमा है। लेकिन इस क्षेत्र में देखें तो कहीं ना कहीं रेखाओं का जाल बन रहा है। एक तो वाद विवाद से दूर रहें, खासकर भाइयों के बीच में अगर प्रॉपर्टी संबंधी कोई अगर चीज है तो वो विवाद खड़ा हो सकता है, तो उससे दूर रहें तो बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा, ये थोड़ा नेगेटिव ऊर्जा है, सबसे पहले मन पर और मस्तिष्क पे प्रभाव डालती है। कहीं ना कहीं बीच बीच में उलझन की स्थितियां ये क्रिएट कर सकती है, आपको दुविधा में डाल सकती है, आपको कन्फ्यूजन में रख सकती है और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको थोड़ा सा क्षीण कर सकती है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पाएंगे कि वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए।
दूसरा, इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। चाहे धन कितना भी आ रहा हो, व्यक्ति के हाथ में धन बचता नहीं है, धन टिकता नहीं है, रुकता नहीं है, धन का संचय सही से नहीं हो पाता है, मैनेजमेंट। ये आर्थिक रूप से व्यक्ति को बीमार करता है। तीसरा, इसका प्रभाव रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, कुटुंब का रिश्ता और परिवार का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। चौथा, इसका प्रभाव आपकी सेहत पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक सेहत हो या मानसिक सेहत हो, उसमें ये विकार देने की कोशिश करती है। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है इसका आपके डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए उसको ये माइनस की तरफ ले जाता है। तो इसके लिए मैं एक वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, सूर्य उपासना दे रहा हूँ। ये तीन चार चीजें आप बेहतरीन तरीके से करेंगे तो निश्चित रूप से जो भाग्योदय की स्थिति आ रही है जबरदस्त लाभ कमाएंगे। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का बारीकी से अध्ययन करके आपको बता दिया है, उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ मैं उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।